तो हलो एब्रीवन कैसे हैं आप सब आसा करते हैं अच्छोंगे तो स्वागत है हमारे आज के नए ब्लॉग में आज हम आपको दखाने पार रहे हैं यहां माहिल तालाप को जो हमारे औरही में हैं औरही की बीच में पढ़ता है जस्ट इससे ही माहिल नगरी के लिए हम से भी जानते हैं चली चलते हैं आगे दिखाते हैं आपको बने रही व्लॉग में तो गॉस देख रहा है अभी हम घुम रहे हैं माहिल तालाप यह देखिए पीछे सड़क है पूरा गुल जक्क्र है यहां देखिए है जाते हैं च चलके जलते हैं ऑर आगे देखाते हैं आपको कैसा लगता थे देखी सामने से कुछ किसा देखता तो गाई आप देख रहे हैं यह पीछे अभी हम खड़े हैं अपने माहल तालाप के जस्ट बीच में और यह देख रहे हैं सभी लोग कोई रील बनाता है कोई देखे इंस्टाग्राम पर जो लाइटिंग दूस करते हैं अपने बच्चों को लेकर आए देखी यहां पर सभी बच्छी और यह देखीजे पुरा सीन है यहां का इस तरीके अथ देखता है कुछ तो चलीव जलते हैं और आगे दिखाते हैं आपको आगे कैसा सीन है कैसा लगता है mbOC देखाते हैं आपको अजब हुच्छिन चलते हैं आगे मनेड़ी ब्लॉग कर दो कर दो कर दो मुझे भुछ पानी पानी एकुछ अगुछदा गानी पानी एकुछदा कि पीछ में देखिए आप पार्क यह बना है पूरा फार्क और इस बाड़ा ना दब बन गई यह आप देख रहे हैं यह पूरा चक्कर है गोल यहां का पार्क का माहिल तालाप का इस तरह से अब देखिए अभी हम वहां आते उस तरफ देख रखते हैं माल बदेख बना का इस तरहा हैँ है यहां कि एक तरहए तरहां कि इस प्तर हैं इस पार्रणी आते हैं जिलिल रखना है तो मिली कह एंगा है भर उली हुए ऑना है तो काईज आप देख रहे हैं यह है डी एवी इंटर कोलेज जस्टिस के पीछे मैल दालाब के पीछे और इसके पीछे मठ बना हुआ है जिसमें कहते हैं कि महोबा के लिए यहां से सुरंग भी गई हुए से माहिल तालाब इसलिए से माहिल ने बनवाई थी तो पता नहीं खंदर हो गई है अब को सुस्काता पता नहीं दखाते हैं आपको अंदर सर यह देखी है यह पूरी खंदर हो चुकी है यह आई से दरवा जाय है अंदर सुरंग का जो महोवा में निकलता है तो आप खंडर हो गया है और यहां आपको कई चैची स्लोगन देखने को मिल जाएंगे यसी यह लखे हैं बहुत सारे आगे भी आपको मिलेगा यह देखिए कई सारे स्लोगन यहां पर लखे हैं यसी आगे है